Hello and welcome to UPSC History Optional. Today we are going to talk about European states system, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है of the chapter Origins of Modern Politics World History. तो इसके बारे में हम बात करेंगे कि नेशन स्टेट सिस्टम का कैसे उदय हुआ। HISTORY OPTIONAL वालों के लिए तो सुपर इंपॉर्टेंट है, जनरल ऑडियंस के लिए भी इम्पोर्टेंट है, बिकॉज नेशन स्टेट्स जिसको आज हम जानते हैं, जो कि कोविड नाइन्टीन में विंडिकेट हुआ है कि किस तरह नेशन स्टेट्स ज़रूरी हैं। इस चीज़ का जो ओरिजिनेशन हुआ वो लार्जली सेवनटीन्थ सेंचुरी यूरोप में हुआ। स्कॉलर्स के अलग तरह के आर्ग्यूमेंट्स भी हैं कि भाई एंशिएंट इंडिया में भी ऐसा होता था, Maurya was a grand centralized state, but there is an argument about that, वो हम करेंगे डिस्कस, बहुत इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट है। पर यहाँ पे जो हम मॉडर्न सेंस में समझते हैं, ये समझते हैं कि नेशन स्टेट्स का system, nation states as we know it, seventeenth और सिक्सटीन सेंचुरी यूरोप में हुआ। और जाहिर है फिर मॉडर्न स्टेट तो नेपोलियन के बाद ही शुरू हुआ नाइनटीन सेंचुरी के शुरू में। तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले नेशन क्या होता है? So a nation is ordinarily defined as a group of people who feel themselves to be a community bound together by ties of history, culture and common ancestry. एक ये जेनरिक डेफिनेशन है। इसी तरह नेशनैलिटी वो फीलिंग है जो यूनिटी और लॉयल्टी की लोगों के बीच में होती है। एक नेशन के लोगों के बीच में जो वो फीलिंग होती है उसको नेशनैलिटी और नेशनलिज्म कहते हैं। तो ऐसा भी स्कॉलर्स मानते हैं कि एक चेंजिंग कॉन्सेप्ट है, इसके डायमेंशंस चेंज होते रहते हैं वक्त के साथ, ये स्टैटिक कॉन्सेप्ट नहीं है in time in time and space. Medieval Europe तक नेशनैलिटी और नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट जो था अननोन था। जो लोग थे वो एथनिसिटी और लैंग्वेज के बेसिस पे अलाइंड थे और उनकी लॉयल्टी जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे, जो सर्फडम का सिस्टम था, वहाँ तक उनकी लॉयल्टी सीमित थी। जो ये नोबल्स होते थे, फ्यूडल लॉर्ड्स जिनको हम कहते हैं, वो अपनी लॉयल्टी शिफ्ट करते रहते थे, कभी किसी किंग पे, कभी किसी किंग पे। लोगों को कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता था, उनको अपने लॉर्ड तक उनका मतलब सीमित था जिनसे उनकी इंटरेक्शन थी। तो जैसे जैसे धीरे धीरे इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म का राइज हुआ, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद सेवनटीन सेंचुरी ऑनवर्ड्स, और एक पैरेलल डिक्लाइन फ्यूडलिज्म में हुआ, तो ये भी एक ट्रिगर पॉइंट समझा जाता है यूरोपियन नेशन स्टेट सिस्टम का। अब यहाँ पे मैं पॉइंट आपको नोट एज सच नहीं करवा रहा हूँ, आप इसको सुन लें, आप चाहें तो साथ में ही पॉइंट्स को नोट कर लें, चाहें तो अपने सबकॉन्शियस में इसको एक लार्जर फ्रेम कर लें सिर्फ, और बाकी आप नोट्स जहाँ से भी बनाते हैं, जो भी बुक फॉलो करते हैं वहाँ से कर लें।
तो जो नेशन मॉडर्न नेशनलिज्म है, उसकी पहली झलक जिसको हम प्रोटो नेशनलिज्म भी कहते हैं, आपको एक कीवर्ड यूज़ करने हैं एग्ज़ाम में, मैं I give you a lot of keywords, तो ये कीवर्ड्स आप अपने जहन में रखें, इनको यूज़ करें जहाँ भी मुमकिन हो। तो एक प्रोटो नेशनलिज्म सबसे पहले देखा गया था यूरोप में, जब हंड्रेड ईयर्स वॉर हुई थी इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। वैसे तो वो हंड्रेड से भी ज़्यादा ईयर्स की वॉर थी, पर उसको हंड्रेड ईयर्स वॉर कहा जाता है। तो उसमें पहली बार ऐसा हुआ था जब इंग्लैंड के हाथों फ्रेंच हार रहे थे, तो तब एक फ्रेंच नोबिलिटी में और आम पब्लिक में इस भावना का, इस भावना का उदय देखा गया था कि क्यों ना हम सब मिलके इन इन्वेडर्स के साथ लड़ें। तो ये जो फीलिंग थी कि हम सब, इसको एक प्रोटो नेशनलिज्म समझा जाता है कि जो पहली बार यूरोप में देखा गया था। उसके बाद जो इसका दूसरा ट्रिगर पॉइंट है नेशनलिज्म का, पंद्रहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के बीच में यूरोप में बहुत वॉर्स हो रही थी, बहुत सारी वॉर्स हो रही थी। तो इन वॉर्स में जो किंग थे उनको टैक्सेस की रिक्वायरमेंट भी उनकी बढ़ रही थी। तो जब किंग्स की टैक्सेस की रिक्वायरमेंट बढ़ रही थी तो उनको टैक्स कलेक्शन के लिए एक सेंट्रलाइज्ड टैक्सेशन सिस्टम उनको एस्टेब्लिश करना पड़ा, उनको एक मर्केंटाइल फीलिंग एस्टेब्लिश करनी पड़ी, और इसको भी एक मॉडर्न नेशनलिज्म का ट्रिगर पॉइंट समझा जाता है। बट ये ट्रिगर थे सिर्फ। जो हकीकत में मॉडर्न नेशनलिज्म की एक नींव और बुनियाद रखने का काम कहा जाता है कि जिसने यूरोप में किया, that is the great Napoleon Bonaparte. उसको ग्रेट बहुत कारणों से बोला जाता है, और ज़ाहिर है जब हम नेपोलियन को पढ़ेंगे तो you will enjoy it. Even जो एक फेमस म्यूजिशियन थे यूरोप के, बीथोवेन, बीथोवेन ने यूरोप नेपोलियन की शान में एक पूरी सिम्फनी वो करी थी, उसको बोलते हैं सिम्फनी थ्री, है ना। तो सिम्फनी थ्री आप सर्च करना, बीथोवेन की मिलेगी आपको। वो नेपोलियन ने जब बीथोवेन को लगता था कि नेपोलियन अब फ्यूडलिज्म को ख़त्म कर रहा है और मॉडर्न लिबरल स्टेट्स ला रहा है, तो उसने वो सिम्फनी लिखी थी। पर बाद में जब पता चला कि नेपोलियन भी खुद एक खुद को उसने किंग डिक्लेयर कर दिया है, तो फिर बोनापार्ट ने ये सिम सॉरी बीथोवेन ने ये सिम्फनी डिस्ट्रॉय भी कर दी थी। <laughs> But it's just an interesting thing to show के how Bonaparte kindled the hopes of all the Europeans. तो ये कैसे किया नेपोलियन ने? सबसे पहले तो नेपोलियन ने अपने फ्रेंच स्टेट को एक ब्यूरोक्रेटिक स्टेट बनाया। उसने एक सेंट्रल सेंट्रलाइज्ड ब्यूरोक्रेटिक स्टेट बनाया, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, तीन पिलर्स थे फ्रेंच रेवोल्यूशन के। उसने कहा कि मैं लिबर्टी तुमसे छीनूँगा पर इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी तुम्हें दूँगा। तो बेसिकली ऐसा उसने किया।
तो इसके बाद उसने पूरे यूरोप के कंट्रीज़ को उसने सब्जुगेट किया एक बार। तो जब उसने सब्जुगेट किया तो उन कंट्रीज़ में भी एक नेशनलिज्म की फीलिंग I. For example Spain, तो नेपोलियन ने स्पेन में अपने भाई को बिठा दिया था वहाँ के राजा को हरा के। तो बाद में स्पेन ने हिट बैक किया, गुरिल्ला वॉर हुआ, सब कुछ हुआ, मैं पढ़ाऊँगा बाद में। तो अल्टीमेटली नेपोलियन को कहना पड़ा the Spanish ulcer has ruined me. तो <laughs> बट स्पेन में नेशनलिज्म की फीलिंग्स फर्मेंट हुई। इसी तरह जर्मनी, जर्मन लोग इतनी सारी प्रिंसिपैलिटीज़ में छोटी छोटी उसमें सर उसमें बंटे हुए थे। नेपोलियन ने उनको मिला के जुलेवोरिन्स बनाए जो कि करीब 300 बनाए, पहले 300 से भी ज़्यादा थे। तो यहाँ पे जर्मनी में उसने हेल्प करी, जो कि बाद में फिर बिस्मार्क ने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी के तहत इन 300 को भी मिला के एक जो ग्रेट स्टेट ऑफ जर्मनी था वो बना दिया था। इसी तरह इटली में भी इस तरह की फीलिंग्स आई, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये जो फीलिंग्स आई कि अभी नेपोलियन ने हमें अटैक किया है, हम हिट बैक करें क्योंकि हम एक नेशन हैं, तो ये एक मॉडर्न नेशन स्टेट का उदय समझा जाता है। इससे पहले भी ऐसा नहीं है कि लोगों ने कभी इससे पहले हिट बैक नहीं किया था। अगर आप देखेंगे कि जो टर्की टर्की ने जो ये स्पेन में वॉर्स हुई थी, जब स्पेन को इस्लाम ने कैप्चर किया था और बाद में जब ये फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल हुआ था, उसके अगेंस्ट भी हिट बैक्स हुए थे, पर वो लार्जली पीजेंट्स ने किए थे और वो on the behalf of religion किए थे, वो on the behalf of state नहीं किए थे। तो ये एक इम्पोर्टेंट डिस्टिंक्शन है जो कि समझना ज़रूरी है। उसके बाद एक एक और जो फैक्टर है जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था फ्यूल करने में नेशन स्टेट्स को, वो था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। जबकि ब्रिटेन ब्रिटेन ने एक अर्ली लीड ले ली थी इसमें, जर्मनी, रशिया, इटली भी धीरे धीरे एक इंडस्ट्रियलिज्म का उदय हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन का। उसकी वजह से क्या हुआ, लोग एक इकोनॉमिक इंटीग्रेशन में आए और एक नेशनलिज्म फीलिंग स्ट्रेंथन हुई, because industrialisation में एक्सप्लोइटेशन बहुत था। तो लोगों को लगने लगा कि एक जो सेंट्रलाइज्ड स्टेट है वो प्रॉपरली इंडस्ट्री को रेगुलेट कर सकता है, और इससे ना सिर्फ इंडस्ट्रियलिस्ट को फ़ायदा फ़ायदा होगा because एक रेगुलेशन होंगे, बल्कि वर्कर्स को भी फ़ायदा होगा because उनके भी एक्सप्लोइटेशन पे कहीं ना कहीं चेक लगेगा। तो मार्केट फोर्सेस जो थे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के, उन्होंने भी कहीं ना कहीं हेल्प किया formation of the modern day nation states.
तो इस बारे में ज़ाहिर है ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको हम चाहें तो पढ़ सकते हैं, पर हमारे लिहाज से इसकी एक कर्सरी नॉलेज ही काफ़ी है जो कि हमने ले ली है। एक और फैक्टर जो हम क्विकली डिस्कस कर सकते हैं वो लैंग्वेज का है। जबकि कहा जाता है कि बहुत सारे स्टेट सच एज फ्रांस और इटली, इनका नेशनलिज्म लैंग्वेज पे आधारित था, पर ऐसा नहीं था। उस वक्त कहा जा एक्सपर्ट्स बताते हैं कि फ्रांस में जो स्टैंडर्ड फ्रेंच है उसको सिर्फ चार प्रतिशत लोग बोल सकते थे, और फ्रांस से ज़्यादा, <laughs> ये बड़े मजाक की बात है कि फ्रांस से ज़्यादा फ्रेंच इंग्लिश नोबिलिटी को आती थी। इनफैक्ट इंग्लैंड के कई तो ऐसे किंग थे जो इंग्लिश को मासेस की लैंग्वेज समझते थे और इलीट की लैंग्वेज को वो फ्रेंच बोलते थे। इंग्लैंड के एक दो ऐसे किंग थे जिनको फ्रेंच ही आती थी एज ए प्राइमरी लैंग्वेज। तो अदरवाइज़ फ्रांस के जो हिंटरलैंड्स थे वहाँ पे लोग ज़्यादातर अपने फोक डायलेक्ट्स बोलते थे, लोकल डायलेक्ट्स बोलते थे। फ्रेंच एक लिमिटेड लोगों की लैंग्वेज थी। इसी तरह इटली, इटली का जो स्टैंडर्ड डायलेक्ट है उसको सिर्फ दस परसेंट लोग इटालियन बोलते थे, अदरवाइज़ जो लोकल लैंग्वेजेस थी वो बोली जाती थी। तो अगर जो लिंग्विस्टिक नेशनलिज्म की हम यूरोप में बात करें तो that was more of something imposed from the top rather than from the bottom. इसी तरह एक और डिस्टिंक्शन डिस्टिंक्शन समझा जा सकता है नेशनलिज्म में, वो है by the way of integration और डिसइंटीग्रेशन। बहुत से कंट्रीज़ हैं जो इंटीग्रेशन की वजह से नेशन बने, जैसे जर्मनी है, ये बहुत सारी प्रिंसिपैलिटीज़ मर्ज हुई तब नेशन बना। इटली में साउथ और नॉर्थ इटली और ये सिसिली, सेरेडोना, ये सब कुछ मिल मिल के, पिगमोंट, ये मिल के वेरमोंट मिल के फिर ये इटली बना। लेकिन कुछ नेशन स्टेट्स हैं जो डिसइंटीग्रेशन से भी बने हैं, जैसे कि नॉर्वे। नॉर्वे स्वीडन से अलग हुआ तब एक नेशन बना। पोलैंड, पोलैंड ने कुछ हिस्सा जर्मनी से खींचा, कुछ हिस्सा रशिया से खींचा, तब बीच में पोलैंड, और कुछ बेलारूस से खींचा, तब ये बीच में पोलैंड बना। तो कुछ डिसइंटीग्रेशन से भी बने हैं। तो ये कर्सरी आइडियाज़ हैं, इन आइडियाज़ को आप अपने तौर पे एक्सप्लोर करें, नेट से पढ़ें या सोर्सेज से पढ़ें, लेकिन इस पे ज़्यादा क्वेश्चंस कभी आए नहीं हैं और इस इसलिए इस टॉपिक पे ज़्यादा वक्त मैंने भी नहीं लगाया। कोशिश करें कि आप भी ना लगाएं।